हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ दो लिलीज़ प्लांट के बारे में बात करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखें और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम football lily के बारे में बात करेंगे। ये football lily का फ्लावर है और ये बल्ब से प्रोपोगेट होता है, डिवाइड करके भी इसे लगाया जाता है। बहुत सारे नीचे से बल्ब मल्टीप्लाई होते रहते हैं। आप देख सकते हैं चार पांच प्लांट्स निकले हुए हैं नए नए। और इसको मैं दो साल पहले लेके आई थी, इसका बल्ब लेके आई थी। पच्चीस रुपये में एक बल्ब मुझे मिला था और जिस साल मैंने इसे ग्रो किया उसी साल इसमें फ्लावरिंग हुई, क्योंकि बल्ब अच्छा मेच्योर था। फ्लावरिंग मेच्योर बल्ब में ही होती है फ्रेंड्स। आप नीचे जो प्लांट और देख रहे हैं उसमें इस साल फ्लावरिंग नहीं होगी, नेक्स्ट ईयर उसमें फ्लावरिंग होगी। मैं जैसे ही नेक्स्ट ईयर आएगा फरवरी का मंथ, उस समय मैं सेपरेट कर दूँगी तीन चार नए नए प्लांट्स। और इसके फ्लावर देखिए इस तरह से छोटे छोटे होते हैं, बंचेस में आते हैं और एक साथ मिलकर एक फुटबॉल की तरह दिखते हैं, इसलिए इसे football lily कहा जाता है। स्टिक में इसके फ्लावर निकलते हैं। एक बल्ब में केवल एक ही फ्लावर खिलता है और साल में एक बार ही इसमें फ्लावरिंग होती है। यदि आप इस तरह के प्लांट पसंद करते हैं तभी आप लगाइए, और कंटिन्यू फ्लावरिंग चाहिए तो इस प्लांट को आप अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि एक बार समर में ही इसमें फ्लावरिंग होती है, उसके बाद आपको इसे पालना पड़ता है, मतलब रखना पड़ता है। प्लांट्स इसके बने रहते हैं और प्लांट्स नहीं बने रहते तो बल्ब तो रहते ही हैं नीचे, और जैसे ही सीज़न आता है फिर से इसमें फ्लावरिंग होती है। और इसकी मिट्टी वेल ड्रेन हो, पॉट में लगा रहे हैं तो, वैसे तो ये किसी भी तरह की मिट्टी में चल जाती है। यहीं पर टुरेनिया का प्लांट अपने आप ग्रो हुआ है सीड से। और फर्टिलाइज़र इसको ज़रूरत नहीं होती ज़्यादा, नहीं भी देंगे तब भी यह फ्लावरिंग करेगा सीज़न आने पर। और यदि देना चाहते हैं तो आप फरवरी के मंथ में थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट मिला दीजिए इसमें, तो बहुत अच्छे से चलेगा ये प्लांट। सनलाइट इसको प्रॉपर चाहिए, पाँच छः घंटे की सनलाइट मिले ऐसे जगह पर रखें, पूरे दिन की सनलाइट में न रखें यदि आप पॉट में लगाए हैं तो। और ज़मीन में तो एक ऐसे भी चल जाता है। पानी नमी वाली मिट्टी पसंद होती है, लेकिन ओवर वाटरिंग नहीं करनी चाहिए। बल्ब वाला प्लांट है तो बल्ब ख़राब होने के चांस होते हैं और ज़मीन में ये ओवर वाटरिंग को भी बर्दाश्त कर लेता है। तो इस तरह से इसके फ्लावर होते हैं। आठ दस दिन तक फ्लावर प्लांट पर ताज़ा बने रहते हैं, उसके बाद इसमें सीड पॉट बनने लगते हैं। वैसे तो मैंने कभी सीड पॉट कलेक्ट नहीं किया। जैसे ही फ्लावर कंप्लीट होते हैं मैं नीचे से स्टिक को कट कर देती हूँ और एक जगह फिर रख देती हूँ। फिर से साल भर इसको पालना पड़ता है और सीजन आने पर फिर फ्लावरिंग होती है। सेकेंड प्लांट के बारे में बात करते हैं तो ये Canna Lily का प्लांट है। ये भी बल्ब से ग्रो होने वाला प्लांट है। और ये जो प्लांट आप देख रहे हैं वो वेरीगेटेड Canna Lily है। और इसमें फूल देखिए इस तरह से होते हैं। कई कलर्स में आपको इसके फूल देखने को मिलेंगे, रेड, येलो, ऑरेंज, इस तरह से। और यदि इसमें फ्लावर आने बंद हो जाते हैं तब भी यह प्लांट बहुत खूबसूरत लगता है, क्योंकि इसके वेरीगेटेड जो पत्ते होते हैं वो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और इसके बल्ब भी नीचे से मल्टीप्लाई होते रहते हैं, आप इसको डिवाइड करके लगा सकते हैं इसके बल्ब को। और ये प्लांट आप देख रहे हैं वो प्लेन वाला Canna Lily का प्लांट है। इसमें ऑरेंज कलर के फ्लावर आते हैं। अभी तक इसमें फ्लावरिंग नहीं हुई है। पिछले साल मैंने जहाँ से लिया था, लाया था इसको, उसमें ऑरेंज कलर के फ्लावर आए थे और मेरे यहाँ अभी तक इसमें फ्लावरिंग नहीं हुई है। और पानी इसको अच्छे से चाहिए होता है। मैंने इसे अक्सर जो बड़ी-बड़ी नालियाँ होती हैं उनके बाजू में उगा हुआ देखा है कई जगह। तो नमी वाली मिट्टी पसंद होती है, लेकिन हम पॉट में जब लगाते हैं तो ओवर वाटरिंग नहीं होनी चाहिए किसी भी प्लांट के लिए। और इसको भी ज़्यादा देख रेख की ज़रूरत नहीं होती। समर और रेनी सीजन में अच्छे से फ्लावर्स आते हैं इसके। फर्टिलाइज़र भी इसको ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। फरवरी के मंथ में आप दे दीजिए साल में एक बार वर्मी कंपोस्ट, तो यह प्लांट बहुत अच्छे से चलता है। और इस तरह से जो ख़राब पत्ते हैं उसको आप हटाते जाइए, फंगस का अटैक हो जाता है नहीं तो। और सनलाइट प्रॉपर चाहिए इसको भी, पाँच छः घंटे की सनलाइट आप दीजिए। और समर में पूरे दिन की सनलाइट से बचाएं, बाकी सीज़न में आप पूरे दिन की सनलाइट में रखें। पूरे दिन की सनलाइट में रखने से टीप वाले जो पत्ते हैं वो बर्न होने शुरू हो जाते हैं। और फ्लावर दो दिन तक इसका रहता है, दो तीन दिन तक, उसके बाद मुरझा जाता है और खूबसूरत दिखता है। बहुत सारे कलर्स में आए आते हैं इसके फ्लावर, तो आप ज़रूर लगाइए इसे। कहीं से भी आप उखाड़ के ला सकते हैं। एक्चुअली इसको मेरी फ्रेंड ने मुझे दिया था ये प्लांट मल्टीप्लाई, उसके पास बहुत सारे प्लांट थे तो एक प्लांट मेरे पास भेज दिया था उन्होंने। तो यही शेयर करना था आज की वीडियो में। और मेरे गार्डन में जो फूल खिले हुए हैं उसको भी देख लीजिए। इस तरह से शाम के अभी छः बजे हैं और आज ही मैं पोस्ट कर दूंगी ये वीडियो। और ये देखिए फोर ओ क्लाक कितना खूबसूरत है। इसमें वाइट कलर के फ्लावर आते हैं, लेकिन आज ये देखिए शेडेड खिला हुआ है पीच कलर का। दो कलर के फ्लावर आते हैं इस प्लांट में। और ये देखिए येलो वाला है, बहुत ही सुंदर। तो फोर ओ क्लाक के प्लांट भी आप अभी लगा सकते हैं। समर और रेनी सीजन में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग चलती है। तो यही शेयर करना था। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।